अस्सलाम वालेकुम क्लास। तो आज हम करने वाले हैं लैब नंबर टेन और इसमें जो हम टॉपिक कवर करेंगे वो है हमारे पास स्ट्रिंग्स। ठीक है, स्ट्रिंग्स और एरे पे हमारे पास दो लैब हैं, इनमें से फ़र्स्ट लैब है स्ट्रिंग पर। ठीक है, तो इसमें आपको मेंशन भी किया हुआ है कि स्ट्रिंग की फ़र्स्ट लैब है और इसमें हम प्री डिफाइंड फ़ंक्शन पे काम करेंगे स्ट्रिंग लाइब्रेरी की। ठीक है, क्यों इस लाइब्रेरी पे काम करेंगे? क्योंकि काफ़ी यूज़फुल लाइब्रेरी है और इसके बगैर आप स्ट्रिंग की मैनिपुलेशन अगर करना चाहेंगे तो आपको काफ़ी जो है लॉजिक या टाइपिंग ओवरहेड बढ़ जाएगा, जो खुद ही से करना पड़ेगा। लेकिन अगर ये लाइब्रेरी आप लोग सीख जाएँगे, इसमें कुछ यूज़फुल फ़ंक्शन मौजूद हैं, तो फिर आपका स्ट्रिंग मैनिपुलेशन या जैसे इधर कहा हुआ पपेटिंग ऑन स्ट्रिंग करना आसान हो जाएगा। ठीक है, तो इसके बाद नेक्स्ट लैब में हम थोड़ा बहुत स्ट्रिंग भी करेंगे और थोड़ा बहुत एरे से रिलेटेड भी करेंगे काम। तो यूँ समझने के ये भी कंटिन्यूएशन में ही है लैब जो कि हमने लास्ट टाइम की थी, यानी एरे से ही कंटिन्यूएशन में। अब क्या कंटिन्यूएशन या क्या रिलेशनशिप है एरे का स्ट्रिंग के साथ, ये देख लेते हैं। ठीक है, तो अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो स्ट्रिंग्स क्या है, एक्चुअली एरे ही है। ठीक है, स्ट्रिंग्स क्या है, एक्चुअली एरे ही है, लेकिन ख़ास बात क्या कही हुई है कि एरे ऑफ करेक्टर को कहा जाता है स्ट्रिंग। और फर्दर क्या कह रहे हैं कि वो वन डायमेंशनल होता है, यानी one D array of character is called string. ठीक है, तो स्ट्रिंग कुछ नहीं है बल्कि one dimensional array of character ही है। तो हमने इंटीजर का एरे भी बताया होता है, फ्लोट का एरे भी होता है, करेक्टर का एरे भी होता है, लेकिन यहाँ पे बता रहे हैं कि करेक्टर का जो एरे होता है वन डायमेंशनल वाला, उसको ख़ास नाम दिया जाता है, ये एक और नाम से पुकारा जाता है, वो नाम है स्ट्रिंग्स। ठीक है, तो ये तो ये हो गई डेफिनेशन। इसमें एक और ख़ास बात यह है जिस पे नज़र रखनी है, थोड़ी देर में इस पर आता हूँ, कि terminated by a null character. ठीक है, ये एक और ख़ास बात बताई गई है स्ट्रिंग की कि ये टर्मिनेट होता है हमेशा नल करेक्टर से, यानी उस स्ट्रिंग में सबसे आखिरी जो एलिमेंट होगा या उस एरे में सबसे आखिरी एलिमेंट जो होगा वो एक स्पेशल करेक्टर होता है जिसका नाम है नल करेक्टर, और उसको नोट किया जाता है बैक स्लैश ज़ीरो से। ठीक है, it's zero not O, back slash zero.
ठीक, तो ये अभी इस पे आते हैं थोड़ी देर में, क्या मतलब है, इसे क्यों करना पड़ता है, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, ये आपको क्लियर हो जाए। तो अगर मुझे कोई स्ट्रिंग डिक्लेयर करना है तो यहाँ पे इसके डिक्लेरेशन लिखी हुई है, बिल्कुल वैसे ही है, बस डेटा टाइप में मैंने क्या लिख दिया, C H A R, character S मेरे स्ट्रिंग का नाम, और फाइव ये बता रहा है कि फाइव एलिमेंट के लिए मैंने मेमोरी रिजर्व की है। तो इसकी पिक्टोरियल डायग्राम या मेमोरी ब्लॉक डायग्राम आपके राइट हैंड साइड पे मौजूद है कि इसमें फाइव एलिमेंट रिजर्व होंगे starting from S zero to S four. ये इसका साइज है, यानी इसमें मैक्सिमम अगर ये एरे है तो मैक्सिमम इसमें फाइव एलिमेंट्स आ सकते हैं, लेकिन स्ट्रिंग में चूंकि लास्ट प्लेस रिजर्व है इस नल करेक्टर के लिए, तो इसमें मैक्सिमम आप जो स्ट्रिंग या डेटा रख सकते हैं वो है फोर करेक्टर, यानी वन लेस देन इसकी मैक्सिमम कैपेसिटी, क्योंकि एक प्लेस लास्ट का जो है वो तो होगा हमेशा नल करेक्टर के लिए रिजर्व, और बाकी जो रिमेनिंग स्पेसेस बचेंगे वहाँ पे आप डेटा को प्लेस कर सकते हैं। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा स्ट्रिंग में अगर आपने ट्वेंटी करेक्टर्स का आप सोच रहे हैं तो आप एक एक्स्ट्रा रखें, क्योंकि उसमें नल करेक्टर के लिए भी एक स्पेस होता है। अगर आपकी रिक्वायरमेंट है सिर्फ फिफ्टीन की तो आप सिक्सटीन रखें, फिफ्टी की है तो आप फिफ्टी वन रखें। ठीक है, तो इसको ध्यान में रखना है कि हमेशा स्ट्रिंग में एक एलिमेंट ज़्यादा होता है और वो रिजर्व होता है किस लिए, नल करेक्टर के लिए। तो आपकी जो भी रिक्वायरमेंट हो स्ट्रिंग के लिए आप उससे एक स्पेस ज़्यादा ही रखें। यहाँ पे फर्दर ये बताया हुआ है कि आप पॉइंटर से भी कर सकते हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि आपको बताया गया था कि आप एरे को भी पॉइंटर से रिप्लेस कर सकते हैं, दोनों नोटेशन एग्जिस्ट करती हैं, तो यहाँ पे भी ऐसे ही है, एरे ही है लेकिन बस करेक्टर एरे हो गया है। तो string can also be declared using pointers, आप करेक्टर पॉइंटर पी करके भी काम चला सकते हैं, क्योंकि करेक्टर पॉइंटर पी लिखूँ या पी और उसके आगे दो स्क्वायर ब्रैकेट लगा दूँ, इससे मुराद एक ही है। ठीक है, तो अगर मैं इनिशियलाइजेशन भी साथ साथ करना चाहूँ डिक्लेरेशन के तो मैं ऐसे कर सकता हूँ। यहाँ पे मैंने लिखा करेक्टर टाइप का है, ग्रीटिंग्स है और छः एलिमेंट दे दिए उसको आगे। ठीक है, सिक्स एलिमेंट मैंने इसको असाइन कर दिए और बिल्कुल वैसे ही जैसे मैं एरे को इनिशियलाइज करता हूँ, करली ब्रेसेस लगाए, और चूंकि करेक्टर हैं तो आप देखें हर करेक्टर के ऊपर सिंगल कोट मौजूद है, सेपरेटेड बाय कॉमा। सिक्स रखे थे तो देखें मैंने इसमें फाइव का डेटा प्लेस किया और छठी प्लेस जो है ये वाली प्लेस आप देख सकते हैं इधर क्या प्लेस हुआ हुआ है, सिंगल कोट में नल करेक्टर। ठीक है, करेक्टर का जब आप एरे फिल करेंगे तो आपको ये ध्यान रखना है कि हर एलिमेंट को सिंगल कोट में लिखा जाए और फिर then and में ये आ गया मेरा ब्रैकेट क्लोज। ठीक है, अगर तो मैं बिल्कुल स्ट्रिंग को in a character fashion use करना चाहता हूँ, यानी यूँ कहा जाए कि स्ट्रिंग को मैं as a array of character ही के तौर पे एक्सेस करना चाहता हूँ, तो आप इस तरीके से उसे इनिशियलाइज करेंगे। लेकिन सी लैंग्वेज में और आगे भी बहुत सारी लैंग्वेजेस में मैंने यही पैटर्न देखा है कि स्ट्रिंग को डिक्लेयर करने का एक और आसान तरीका भी मौजूद है, और वो ये है कि मैं कर्ली ब्रैकेट्स लगा के एक करेक्टर कॉमा सेपरेटेड प्लेस करूं और फिर नल करेक्टर का भी ध्यान रखूं। तो बजाय इसके मैं चाहूँ तो सिंपली ये लिख सकता हूँ जो मुझे रिक्वायर्ड है इन्वर्टेड कॉमास में, डबल कोट्स में। ठीक है, डबल कोट्स में मैं पूरा का पूरा अपना स्ट्रिंग दे दूँ, यानी हेलो एक साथ दे सकता हूँ डबल कोट्स के अंदर, और नल करेक्टर भी मुझे लगाने की ज़रूरत नहीं है। इस तरीके से अगर मैं इनिशियलाइज करूँगा तो ऑटोमेटिकली नल करेक्टर खुद ब खुद जो है एंड में लग जाएगा। और ग्रीटिंग का अगर मैं लेंथ चेक करूँ, ठीक है, ग्रीटिंग की अगर मैं लेंथ चेक करना चाहूँ तो आप देखेंगे कि वो सिक्स आएगी, सॉरी सिक्स नहीं, लेंथ हो फाइव ही आएगी। साइज में मैंने आपको बताया था कि एक एक्स्ट्रा लिया जाता है, तो इसका साइज जो है वो सिक्स आएगा। लेंथ इसकी फाइव है, ठीक है, क्योंकि हेलो लिखा है मैंने, हेलो में पांच करेक्टर है तो लेंथ इसकी फाइव ही आएगी, क्योंकि पांच इसमें मीनिंगफुल या वो करेक्टर हैं जो मेरे काम के हैं या जो मैंने खुद से रखे। लेकिन जो छठा प्लेस है उस पर जो आया हुआ होगा नल करेक्टर खुद ब खुद आया होगा, तो इसमें मुझे इसके साइज का ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है, नल करेक्टर प्लेस करने की ज़रूरत नहीं है, और सिंपली बस क्या है डबल कोटेशन मार्क्स में लिख देना हेलो। तो चाहे मैं ऊपर वाली लाइन लिखूं चाहे नीचे वाली लाइन लिखूं, मेमोरी में यही होने वाला है, H E L L O, और छठा प्लेस आ गया मेरा नल करेक्टर के लिए। ठीक है, तो अब आपकी चॉइस है, आप ऊपर वाली फैशन में डिक्लेयर इनिशियलाइजेशन करना चाहते हैं या नीचे वाले में। और वैसे तो ऑब्वियस यहाँ पे एक विनर है कि ज़्यादातर लोग प्रेफर करेंगे कि जो सेकंड अप्रोच है उसे यूज़ किया जाए, और आप कर भी रहे हैं। क्यों प्रेफर करेंगे? क्योंकि आप इससे ऑलरेडी यूज टू हैं। और यूज टू कैसे हैं कि अगर आप रिकॉल करें प्रिंट एफ स्टेटमेंट, तो प्रिंट एफ स्टेटमेंट में आप हर चीज़ डबल कोट्स के अंदर ही तो लिखते आ रहे हैं, यानी प्रिंट एफ में जो भी लिखते थे वो डबल कोट्स डालते थे और उसके अंदर एज it is लिख देते थे तो डिट्टो आ जाता था। तो यहाँ पे भी बिल्कुल वही कर रहे हैं कि डबल कोट्स के अंदर जो भी लिखेंगे वो डिट्टो ही आपके स्ट्रिंग के वेरिएबल, इस केस में ग्रीटिंग वेरिएबल में आ जाएगा। ठीक है, और ये एरे है, ये इस बात से प्रूव होता है कि ये देखें कंसेक्यूटिव मेमोरी लोकेशन है। सादिन अपना कैमरा ऑफ कीजिए बेटा।
और 54, 55, 56 ठीक है? सारी की सारी मेमोरी लोकेशन कंसेक्यूटिव हैं। एडजेसेंट मेमोरी लोकेशन है डजेंट मैटर कि मैं इसको इनिशियलाइज फ़र्स्ट वे में कराऊं या सेकंड वे में कराऊं, ठीक है? लेकिन I recommend कि आप सेकंड वे यूज़ करें क्योंकि ये फास्टर है एंड सिंपलर है। फास्टर है एंड सिंपलर है, क्योंकि अगर आप पहले वाले तरीके पे जाएँगे तो आपको ज़्यादा टाइप करना है और ज़्यादा टाइप करने में हो सकता है कि आप एक आध जगह पे सिंगल कोड भूल जाएँ या कोई ऐसी मिस्टेक करें कि जिससे टाइपिंग एरर होने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो टाइपिंग एरर होगा तो रन नहीं होगा, रन नहीं होगा तो टाइम उसमें लगेगा उसको सही करने में, उसको आइडेंटिफाई करने में। तो इसलिए, और अगर आप सबसे बड़ी बात कि ये ही भूल गए लगाना, तब भी आपका कोड चल जाएगा, लेकिन भी लॉजिकल एरर उसमें आ जाएगा। लॉजिकल एरर क्या है कि कंपाइलेशन पे तो कुछ नहीं होगा, लेकिन आप उसे रन करेंगे तो उसमें एक इशू आएगा और वो इस नल करेक्टर की ना होने की वजह से आएगा। और वो क्या होगा वो अभी हम देखते हैं, इस लैब में आ जाएगा तो इस लैब में पता लग जाएगा, और नेक्स्ट लैब में तो पता चल ही जाना है कि इसकी क्या इंपॉर्टेंस है और इसे हम क्यों यूज़ कर रहे हैं। ठीक, तो ये हो गई डिक्लेरेशन के बाद इनिशियलाइजेशन। ठीक, तो इनिशियलाइजेशन हो गई, डिक्लेरेशन हो गई, तो और मज़ीद आगे बढ़ते हैं। ठीक है, यहाँ पे फर्दर कुछ इनिशियलाइजेशन लिखी हुई हैं। कैरेक्टर सी एम्प्टी ब्रैकेट्स के अंदर मैं इनिशियलाइज करूँगा, आपको पता ऑटोमेटिकली साइज आ जाएगा। साइज 50 देकर चार कैरेक्टर का स्ट्रिंग लिखूंगा तब भी ठीक है। ये ये बता रहा है कि इस वक्त चार हैं लेकिन मैक्सिमम 50 तक हो सकते हैं। और थर्ड वाली डिक्लेरेशन विथ इनिशियलाइजेशन ये बता रही है कि इसमें ऑटोमेटिकली चार आएंगे और प्लस पाँचवें प्लेस के लिए नल कैरेक्टर आ जाएगा। तो आप इन चारों तरीकों से, और लास्ट वाला जो है पॉइंटर नोटेशन है, इस तरीके से भी स्ट्रिंग को इनिशियलाइज करा सकते हैं। ठीक है, पॉइंटर नोटेशन मैंने बताया था कि पॉइंटर इटसेल्फ क्या है, एरे ही है। ठीक है, तो वो वाले को रिलेशन के रिस्पेक्ट से मैं चाहूँ तो पॉइंटर को भी असाइन कर सकता हूँ, क्योंकि पॉइंटर अगर इस तरीके से करूँगा तो सी जो कि एक पॉइंटर वेरिएबल है, इसके पास एड्रेस होगा और एड्रेस किसका होगा, एरे की फर्स्ट लोकेशन का एड्रेस होगा, यानी ए का जो भी एड्रेस आएगा वो इसमें असाइन हो जाएगा। ठीक है, तो मज़ीद थ्योरी इसमें कुछ है नहीं। हम <clears throat> code पे चलते हैं। कोड पे जाने से पहले बता रहे हैं स्ट्रिंग को रीड करना है अगर आपने, तो आप स्कैन एफ ही यूज़ करेंगे। तो एक स्कैन एफ की एग्जांपल है, लेकिन स्कैन एफ में अभी तक आप यूज़ करते आए थे percent D for integer, percent C for character, percent F for float. लेकिन स्ट्रिंग के लिए हमारे पास ख़ास प्लेस होल्डर मौजूद है जो कहलाता है परसेंट एस फॉर स्ट्रिंग, ठीक है। तो अब हम स्कैन करके देखते हैं और प्रिंट एफ भी करेंगे तो परसेंट एस ही यूज़ करेंगे। तो देख लेते हैं इसको रन करके कि स्कैन एफ कैसे रीड करता है और फिर प्रिंट एफ में आपने प्रिंट भी करना है परसेंट एस से। तो एक सिंपल सा प्रोग्राम है कि मैं एक स्ट्रिंग क्रिएट करता हूँ, यूज़र से बोलता हूँ एंटर नेम, और उसके बाद उस नेम को मैं स्कैन करने के बाद यूज़र को वापस डिस्प्ले करा दे। तो इस सिंपल से प्रोग्राम को पहले एग्जीक्यूट करते हैं और फाइंड करते हैं कि इसमें क्या हो रहा है, ऑब्जर्वेशन क्या है हमारे। तो hash include stdio dot h, हमारा वही repetitive behaviour, I N T main return zero, ठीक है। अब इसमें मुझे क्या करना है, एक करेक्टर का एरे क्रिएट करना है, ठीक है। करेक्टर के बाद स्पेस है लेकिन नेम के बाद मैंने कोई स्पेस नहीं दिया। इसका साइज मैंने क्या रख लिया, से मैं कह रहा हूँ मैक्सिमम ट्वेंटी तक नेम जा सकता है। ये चलें थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ, थर्टी कर लेता हूँ, ठीक है। इसके बाद मैंने प्रिंट एफ स्टेटमेंट लिखा, यूज़र से कह दिया कि भाई एंटर your name, ठीक है, that's it. और फिर उसके बाद स्कैन एफ कर लिया, स्कैन एफ, और इधर लगा दिया मैंने परसेंट एस, और address of, address of name zero भी लिख सकता हूँ मैं, या सिंपली मुझे क्या लिखना चाहिए इधर जी क्लास, क्या लिखना चाहिए? एरे में तो मैं एक एक एलिमेंट में इनपुट लेता था, यहाँ पे मैं पूरे एरे में एक साथ इनपुट लेने वाला हूँ यूजिंग परसेंट एस। तो चूंकि मैंने आपको बताया था कि ये चीज़ कहलाती है बेस एड्रेस, ठीक है, यानी मैं सिर्फ और सिर्फ ये लिख दूँ गा कि मैं नेम में इनपुट लेना चाह रहा हूँ, तो मुझे यहाँ पे ज़ीरो लिखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि name itself is the address, ठीक है। नेम खुद क्या है, एक एड्रेस है, name is the base address, ठीक है। और स्कैन एफ में हमेशा मैं एड्रेस यूज़ करता हूँ इनपुट लेने के लिए, तो यहाँ पे नेम इटसेल्फ एड्रेस है, तो मुझे एक्सप्लिसिटली इसके साथ तो don't need to put या प्लेस एड्रेस ऑपरेटर एक्सप्लिसिटली। ठीक है, बस इतना काफ़ी है। नीड टू, ठीक, बात सारी ये है कि नेम चूँकि खुद एक बेस एड्रेस है तो इसमें मुझे एड्रेस ऑपरेटर लगाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर लगाता हूँ तो फिर मुझे ज़ीरो लिखना पड़ेगा क्योंकि बेस एड्रेस प्रोवाइड करना पड़ता है। ऑटोमेटिकली खुद ब खुद सारी कंसेक्यूटिव लोकेशन पे वो राइट हो जाए। ठीक है, अब देखते हैं राइट हुआ है कि नहीं। प्रिंट एफ, ठीक है, कोई भी मैसेज दे देता हूँ, मैं कहता हूँ हेलो, और हेलो के बाद मैं सिंपली वही नाम दोबारा से प्रिंट करा देता हूँ और इधर भी मैं नेम लिखूँगा। ठीक है, अब देखते हैं कि इसका रिजल्ट क्या आता है। जब मैं परसेंट एस से काम कर रहा हूँ तो पूरा का पूरा जो इसमें स्ट्रिंग में होगा वो सब कुछ एज it is आ जाएगा। सेव कर लेते हैं इसे, एग्जाम्पल्स में ही है स्ट्रिंग। ठीक है, कंपाइल कर लेते हैं। कंपाइलेशन का रिजल्ट हमारे पास क्या है देख लेते हैं। नो एरर्स, रन करते हैं। एंटर your name कहा गया, मैंने कहा ठीक है आतिफ शहबाज, और हेलो लिखा आया। और हेलो के बाद अगर आप देखें तो क्या लिखा आ रहा है, आतिफ शहबाज यहाँ पे लिखा हुआ नहीं आया। अच्छा, और क्लैरिटी के लिए मैं लाइन चेंज भी कर देता हूँ इधर। ठीक है, दोबारा से देख लेते हैं। मैंने यहाँ पे लिखा कि मेरा नाम जो है वही आतिफ शहबाज है, लेकिन जब हेलो लिखा आया तो हेलो के बाद अगर आप देखें तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आतिफ डिस्प्ले हो रहा है, शहबाज वाला पार्ट मिस हो गया। तो ये हमारी ऑब्जर्वेशन या फाइंडिंग है कि ये मसला आ रहा है। अब ये मसला कहाँ आ रहा है, क्यों ऐसा क्यों हुआ? मैंने तो इनपुट में कहा था आतिफ शहबाज, लेकिन जब रिजल्ट में प्रिंट हो रहा है तो सिर्फ और सिर्फ आतिफ आ रहा है, शहबाज वाला पार्ट कहाँ गया? तो इसके पीछे एक रीज़न है, और वो रीज़न ये है कि स्कैन एफ किस तरीके से काम करता है। ठीक है, इसका रीज़न ये है कि स्कैन एफ कैसे काम करता है। स्कैन एफ ऐसे काम करता है कि अगर आप स्कैन एफ करते हुए बीच में कोई भी वाइट स्पेस करेक्टर या एस्केप सीक्वेंस कहा जाए उसमें आ जाए आपके स्ट्रिंग के अंदर या किसी भी इनपुट के अंदर, तो होता ये है कि आपका स्कैन एफ वहाँ पे क्विट कर जाता है और मज़ीद इनपुट नहीं लेता। ठीक है, तो एस्केप सीक्वेंस या वाइट स्पेसेस क्या होते हैं, सिंपल वर्ड में स्पेस। आपने देखा कि मैंने नाम एंटर किया तो मैंने आतिफ और शहबाज के बीच में स्पेस दिया, तो स्पेस आने की वजह से स्कैन एफ ने क्या है फर्दर रीड करना छोड़ दिया, यानी आगे शहबाज उसने एज ए इनपुट रीड ही नहीं करा। मैंने लिखा ज़रूर, लेकिन वो जस्ट मुझे लिखा हुआ ही दिखाई दिया, एक्चुअली स्कैन एफ ने उसको नेम वाले वेरिएबल में स्टोर ही नहीं किया।
तो जब उसने स्टोर ही नहीं किया तो जब मैं प्रिंट कराऊंगा तो वो डिस्प्ले भी नहीं होगा। तो एस्केप सीक्वेंसेस क्या होती हैं? एंटर, टैब, स्पेसेस। तो ये चीज़ें अगर स्कैन एफ को रीड करते हुए इनकाउंटर हो जाएं तो स्कैन एफ क्या करता है, वहाँ पे अपना इनपुट लेना टर्मिनेट कर देता है और ये मज़ीद आगे नहीं बढ़ता। तो ये तो एक प्रॉब्लम है कि मेरा जो है स्कैन एफ किस पे काम नहीं कर रहा, स्ट्रिंग डेटा टाइप पे काम नहीं कर रहा। तो अब क्या किया जाए, जब स्कैन एफ मेरा स्ट्रिंग डेटा टाइप पे काम नहीं कर रहा तो उसका क्या सोल्यूशन हो सकता है, इसको कैसे रिजॉल्व करें प्रॉब्लम को, तो अब ये देख लेते हैं। तो इसको देखने के लिए यहाँ पे एक नीचे फंक्शन बनाया हुआ है जो है ना खुद ही से बनाया हुआ है, समझ लें कि एक्स्ट्रा एफर्ट किए हुए कि मैं स्ट्रिंग को रीड कैसे करूँ। तो इसका तरीका बड़ा सिंपल है कि मैं चाहता हूँ कि अब अगर इस प्रोग्राम को मैं रन करूँ आपके सामने तो आप देखें ये प्रोग्राम कब तक चल रहा है। मैं चाहता हूँ कि प्रोग्राम तब तक चले जब तक कि मैं आतिफ शहबाज के बाद एंटर प्रेस ना करूँ, ठीक है। यानी मैं चाहता हूँ स्पेस पे ना रुके, बल्कि कब जाकर रुके जब मैं एंटर प्रेस करता हूँ। तो ये तब तक रीड करता रहे जब तक कि मैं एंटर प्रेस ना करूँ, यानी लाइन चेंज ना करूँ, ठीक है। यही चाह आ रहा हूँ मैं कि मैं इस तरह का प्रोग्राम हूँ कि वो स्कैन करता रहे जब तक कि मैं लाइन चेंज ना करूँ, ठीक है। तो इसके लिए क्या है मेरे पास, इसमें एक जो है मैंने लॉजिक खुद ही से बनाई, लेकिन अब मैंने स्कैन एफ यूज़ करने के बजाय क्या किया कि एक वाइल लूप लगा दी, और वाइल लूप में मैं क्या कर रहा हूँ कि करेक्टर बाय करेक्टर रीड कर रहा हूँ। करेक्टर बाय करेक्टर का मतलब यह है कि ए रीड होगा, फिर स्मॉल ए, फिर टी, फिर आई, फिर एफ, फिर स्पेस रीड होगा, और स्पेस के बाद फिर फर्दर मैं शहबाज पे इसी तरह चला जाऊँगा, तब तक रीड करता रहूँगा। मैंने कंडीशन वाइल लूप की क्या लगाई है, जब तक कि रीड करने वाली वैल्यू लाइन चेंज या एंटर ना हो तो मेरी लूप कंटिन्यू रहेगी। लेकिन जैसे ही एंटर करूँगा तो ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी, और फॉल्स हो जाएगी तो मेरी लूप टर्मिनेट हो जाएगी। और इस लूप के अंदर मैं सिंपली क्या कर रहा हूँ, ये एक फंक्शन है get character, G E T C H A R, get character, जैसे कि नाम ही बता रहा है, सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है नाम, कि ये एक, एक करेक्टर इनपुट लेगा, सिर्फ और सिर्फ एक, ठीक है। यानी पूरा आतिफ शहबाज में से एक एक करके करेक्टर को पिक करेगा, और उस करेक्टर को मैं रीड करता जाऊंगा और रीड करके मैं नेम के अंदर प्लेस करता जाऊंगा। नेम ऑफ आई, आई की वैल्यू इनिशियली मैंने जीरो से इनिशियलाइज करा, यानी पहली पोजीशन से स्टार्ट करूंगा। हर मरतबा जब भी कैरेक्टर कॉपी कर दूंगा आई में तो आई को इंक्रीमेंट कर दूंगा ताकि अगली आइटरेशन में नेक्स्ट पोजीशन पे प्लेस हो, फिर अगली आइटरेशन में नेक्स्ट पोजीशन पे प्लेस हो, एंड सो ऑन, ये सिलसिला चलता रहे। और इवेंचुअली जब ये लूप एंड हो जाएगी तो मैंने आपको बताया क्योंकि इस पे मैं करेक्टर बाय करेक्टर करते हुए स्कैन कर रहा हूँ, तो इसमें अब ये मेरी जिम्मेदारी है कि एंड में मैं ये नल करेक्टर भी प्लेस करूँ। अगर ये नल करेक्टर प्लेस नहीं होगा तो ये स्ट्रिंग कंप्लीट नहीं कहलाएगा।
ठीक है, तो लास्ट में ज़ाहिर सी बात है आई की वैल्यू बढ़ते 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 आगे निकल जाएगी, तो मुझे कुछ नहीं करना, एक लाइन एक्स्ट्रा लिखनी है कि नेम आई पर मैं नल करेक्टर भी प्लेस कर दूँ। ये एक तरीके का स्टॉपर या मार्कर होता है जो ये बताता है स्ट्रिंग यहाँ पर एंड हो गया। और इसकी क्या ज़रूरत है, क्या इंपॉर्टेंस है, इसको अभी थोड़ी देर में आपको पता लग जाएगा। जैसे जैसे हम स्ट्रिंग की डेप्थ में जाएंगे तो आपको इसकी अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी कि इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, क्यों मैं नल करेक्टर लगा रहा हूँ, एरे में तो नहीं लगाता था। तो इसको लगाने के पीछे बस सिर्फ ये है कि ये एंडिंग मार्क करता है और कहाँ कहाँ इसकी ज़रूरत है, जैसी आएगी मैं आप लोगों को बता दूँ। ठीक है, तो अब ये इम्प्लीमेंटेशन करके देखते हैं कि मुझे खुद ही से एक कोड लिखना पड़ेगा जिसमें ऐसा हो कि करेक्टर बाय करेक्टर रीड हो जाए। तो इसी प्रोग्राम को मॉडिफाई कर लेता हूँ, स्कैन एफ की जगह पे स्कैन एफ को कर देता हूँ कमेंट, और यहाँ पे एक वेरिएबल और डिक्लेयर कर लेते हैं I N T I equals to zero. ठीक है, और वाइल लूप लगा लेते हैं जब तक कि अच्छा सी एच के अंदर लगी हुई है लूप, तो सी एच में तो मैंने इनपुट लिया ही नहीं है। अच्छा, इसके लिए मुझे वाइल लूप के बजाय बेहतर है कि मैं लगाऊं do while loop, क्योंकि वाइल से भी किया जा सकता है, लेकिन मेरा अपना ख्याल है कि इधर do while loop ज़्यादा बेहतर रहेगी। वाइल अच्छा C H not equals to, और सिंपली मुझे करेक्टर लिखना है, कौन सा करेक्टर, नल करेक्टर। नहीं हो जाता तो मुझे क्या करना है, इसके अंदर जो भी करना है वो लूप के अंदर चल के देख लेते हैं। तो मेरा काम क्या है कि हमेशा सी एच के अंदर मुझे इनपुट लेना है, get C H A R. ठीक है, इस फंक्शन से क्या होता है, कीबोर्ड से मैं इनपुट ले सकता हूँ, लेकिन सिर्फ और सिर्फ एक करेक्टर। और फिर name of I equals to C H, ठीक है, और आई को मैं कर देता हूँ प्लस प्लस। ठीक, तो इसके बाद क्या है कि मैं, अच्छा ठीक है, मैं अगर ये मैं करूँगा ना लॉजिक, तो एक इशू ये होगा कि इसमें ये लाइन चेंज वाला करेक्टर भी इंसर्ट कर देगा। मुझे लाइन चेंज वाला करेक्टर इंसर्ट होने से पहले ही इसे रोकना है, तो इसी वजह से वाइल लूप इधर ज़्यादा बेहतर रहेगी, क्योंकि मैं एंटर इसमें इंसर्ट नहीं करना चाहूँगा, एंटर आते ही क्विट करना है। लेकिन फिर मुझे यहाँ पे शुरू में सी एच भी डिक्लेयर करना पड़ेगा और सी एच को, ठीक है, वैसे तो इनिशियलाइज नहीं किया हुआ इस एग्जाम्पल में जो आपके स्लैब में गिवन है, लेकिन बेहतर है कि मैं इसको कुछ ना कुछ वैल्यू दे दूं तो बेहतर है। लेकिन वो वैल्यू ऐसी होनी चाहिए कि चलें स्पेस दे देता हूँ सिंपली, ठीक है, कुछ भी नहीं कर रहे, स्पेस भी दे सकता हूँ, कुछ भी, बस ऐसा हो कि वो ये ना हो, क्योंकि अगर ये आ गया तो मेरी लूप जो है कभी भी रन नहीं करेगी, ठीक है। तो करेक्टर के अंदर इनिशियलाइज कर दें ऐसी वैल्यू से जो इसको पहली दफ़ा रन करने थे, और रन करके इस किसी भी तरीके से मैं यहाँ तक पहुँच जाऊँ। अगर यहाँ पे फ़र्ज़ करें मैंने कुछ भी नहीं दिया और कंपाइलर ने इसको असाइन कर दिया न्यू लाइन, तो उस केस में मेरा प्रोग्राम फिर फेल हो जाएगा, फिर नहीं चलेगा। तो पॉसिबल चांस ऑफ बग है, तो उसको रिमूव रिजॉल्व करने के लिए मैंने यहाँ पे कोई भी करेक्टर दे दिया। मैंने कहा अच्छा चलो मैं ज़ीरो डाल देता हूँ, ठीक है, कुछ भी कर सकता था, मैंने ज़ीरो डाल दिया, लेकिन बस ये नहीं होना चाहिए, ठीक। तो मैंने ये लूप लगाई और फिर इसके बाद मैंने जैसे कि बताया था आपको कि मुझे आखिरी लाइन की बात क्या लिखना है, name of I equals to null character मुझे इसमें प्लेस करना पड़ेगा, बैक स्लैश ज़ीरो, ठीक है। अब एग्जीक्यूट करके देखते हैं क्या ये प्रोग्राम सही काम करता है या नहीं। ये हुआ कंपाइल एंड ये हो गया एग्जीक्यूट। मैंने दोबारा से इसमें अपना फुल नेम एंटर करने की कोशिश की, लेकिन यहाँ पे कुछ भी एंटर हो ही नहीं रहा। तो ऐसा क्यों हो रहा है ये देख लेते हैं। अच्छा, एंटर फुल नेम कहा, character not equals to null कहा, सिंगल कोट में लिखा है, डबल कोट में, ये मैं वेरीफाई कर लेता हूँ। सिंगल कोट में है, C H not equals to, सब तो सही है। दोबारा रन करके देख लेता हूँ। तो ये मैं इनपुट नहीं ले पा रहा। आप क्यों इनपुट नहीं ले पा रहा, इसके पीछे रीज़न हो सकता है सिर्फ और सिर्फ ये फंक्शन। तो अच्छा, मैं इसलिए इनपुट नहीं ले पा रहा क्योंकि मैंने वो do while loop से कॉपी किया तो यहाँ पे लगा हुआ है सेमी कॉलन। तो सेमी कॉलन ने इस लूप को इन्फिनिटी तक फंसा दिया, लेकिन उस लूप की बॉडी एम्प्टी है। अब ये काम सही करेगा, ठीक है। Enter your name Atif Shahbaz, ठीक है। तो मैंने फुल नेम एंटर किया और डिस्प्ले कराता हूँ, तो आप देख रहे हैं कि मेरे पास फुल नेम ही डिस्प्ले भी हो रहा है। तो it means कि ये काम कर रहा है, लेकिन बिल्ट इन फंक्शन स्कैन एफ से ये चीज़ मुझे अचीव नहीं हो रही थी, तो मुझे ये खुद से इम्प्लीमेंट करनी पड़ी। मैंने अपनी प्रीवियस नॉलेज को इस पर अप्लाई किया। मैंने कहा मैं, क्योंकि मसला क्या आ रहा है, स्कैन एफ में स्पेस आ जाता है तो वो रीड करना छोड़ देता है। मैंने कहा फिर मैं क्यों ना अपना ऐसा फंक्शन बना लूँ कि स्पेस भी आए तो वो चलता रहे, लेकिन वो सिर्फ तब रुके जब मैं एंटर प्रेस करूँ। तो इसी तरह मैंने फिर एक अपना प्रोग्राम बनाया जिसमें मैंने एक लूप लगा दी और सिंपली स्कैन कराता गया एक एक करके, यानी करेक्टर बाय करेक्टर स्कैन किया। मुझे नहीं पता था कि स्कैन एफ, मैं इधर गेट सी एच के अलावा स्कैन एफ भी यूज़ कर सकता था, ठीक है। यानी मैं इसकी जगह चाहता तो मैं ये भी लिख सकता था स्कैन एफ ठीक है, और स्कैन एफ के बाद मुझे लिखना चाहिए था परसेंट सी। ठीक है, स्कैन एफ से भी आपको पता है कि मैं एक एक करके करेक्टर रीड कर सकता हूँ। दोनों चीज़ें इक्विवेलेंट है, बस ये ये थोड़ा एक आपको फ्लेवर दिया गया कि आप ऐसे भी करेक्टर इनपुट ले सकते हैं। ठीक है, और ये सिंपलर है, आप देखें सिर्फ गेट सी एच लिखना है, लेकिन इसमें आपको अच्छी खासी लाइंस लिखनी पड़ेगी, परसेंट सी लिखो और ये सब करो, फिर जाके करेक्ट इनपुट आए। तो दोनों तरीके से आप कर सकते हैं, दोनों परफेक्टली वैलिड है। ठीक है, तो आप किसी भी तरीके से स्कैन एफ करके या गेट ए एच ए आर करके इनपुट ले सकते हैं। ठीक है, और एक और काम आप ये भी कर सकते हैं, चाहें तो आप आई प्लस प्लस यहाँ ना लिखें और डायरेक्टली यहाँ पे आई प्लस प्लस कर दें, तब भी ये प्रोग्राम काम कर जाएगा। वेरीफाई कर लेते हैं। ठीक है, तो ये भी काम कर रहा है। तो it's a matter of choice कि आप कैसे करना चाहते हैं। अब ये चीज़ भी मैं करके दिखा देता हूँ। चले मैं इसे कमेंट कर देता हूँ और इसको नेक्स्ट लाइन में ले जाके अनकमेंट कर लेता हूँ और अब रन करके देख लेते हैं कि आप काम करते हैं स्कैन एफ के साथ। तो दोबारा से, तो स्टिल मेरा प्रोग्राम सही काम कर रहा है। तो इसका मतलब है कि जो भी मैं अप्रोचेज यहाँ डिस्कस कर रहा हूँ वो सब परफेक्टली वैलिड है, आप कोई सा भी कॉम्बिनेशन यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन फॉर सिंप्लिसिटी मैं फ़िलहाल इसको हटा देता हूँ और इसको भी ऐसे ही रखते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से मैं स्ट्रिंग को इनपुट ले सकता हूँ, लेकिन मुझे खुद से थोड़ा एफर्ट करने पड़े। ठीक, या तो मैं इस चीज़ को एक फंक्शन में ब्लॉक में कर दूं जिसका नाम हो कि गेट स्ट्रिंग। ठीक है, ये भी किया जा सकता है, लेकिन वो मैं आप पे छोड़ता हूँ कि आप इसको फंक्शन में कन्वर्ट कर लें, तो फिर आपको हर मरतबा ये लाइन लिखनी नहीं पड़ेगी, बल्कि बस आप लिखेंगे गेट स्ट्रिंग और ये सब कुछ खुद ब खुद इनपुट ले लेगा। और मैं क्यों नहीं कर रहा हूँ उसका अभी आपको थोड़ी देर में अंदाज़ा हो जाएगा, क्योंकि अगर ये बात प्रॉब्लम हमने फेस की है तो ये प्रॉब्लम हमसे पहले भी कुछ लोगों ने फेस की होगी, और कुछ पहले लोगों ने फेस की होगी तो उन्होंने इसको रिजॉल्व कर लिया है। तो उन्होंने क्या किया है कि ऑलरेडी स्ट्रिंग के लिए फंक्शन बना लिया है, गेट स्ट्रिंग नहीं बल्कि उसका नाम सिर्फ लिखा है get S, get for get और एस फॉर स्ट्रिंग। तो प्री डिफाइंड फंक्शन मौजूद है हमारे पास गेट्स एंड पुट्स। ठीक है, गेट्स स्ट्रिंग को इनपुट लेने के लिए और पुट्स एक एक आसान सा फंक्शन है स्ट्रिंग को आउटपुट करने के लिए, यानी आपको ज़्यादा एफर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, आप बस गेट्स लिखें इनपुट्स लिखें तो आपका स्ट्रिंग खुद ब खुद इनपुट और आउटपुट हो जाता है। तो इसी प्रोग्राम को अगर मैं और सिंप्लीफाई करना चाहूँ तो मैं इस सारी लाइन को कर देता हूँ कमेंट, ठीक है। और स्कैन एफ वाली लाइन के बाद लिख देता हूँ सिंपली गेट्स, और इसके अंदर सिर्फ मुझे लिखना है अपने स्ट्रिंग का नेम, ठीक है। और इसे रन करके देखते हैं, कंपाइल हो गया और एग्जैक्टली सेम आउटपुट, ठीक है। तो आपने देखा कि ये जो मैंने अभी सब लॉजिक आपको सिखाई, वाइल लूप से करना है, ये करना है, ये आप कर सकते हैं, लेकिन ये ऑलरेडी हमारे लिए किसी ने कर दिया है और इसका फंक्शन भी इसने बना दिया है और उसका फंक्शन का नाम है गेट्स। तो इसका मतलब ये हुआ कि मैं अब यहाँ से स्कैन एफ वाली लॉजिक भी हटा देता हूँ, ठीक है, इसकी मुझे ज़रूरत नहीं, कोड को क्लीन कर लेते हैं, जो मुझे चाहिए फाइनली वो रखते हैं। वाइल लूप वाली लॉजिक आपको समझा चुका हूँ, लेक्चर में भी गिवन है, तो इसको भी यहाँ से हटा के क्लीन कर लेते हैं हम अपने लेक्चर को, ठीक है। ये यहाँ से हट गई। और मैंने जैसे कि बताया कि अगर, अगर मुझे सिर्फ स्ट्रिंग को प्रिंट कराना होता, ठीक है, सिर्फ मुझे नेम को प्रिंट कराना होता तो मैं पुट्स लिख देता, लेकिन मैंने अपने नेम के साथ साथ कुछ मैसेज भी डिस्प्ले कराया हुआ है, तो फिर मुझे प्रिंट एफ ही यूज़ करना चाहिए। मैं पुट्स यूज़ करूँगा जब सिर्फ मुझे बस ये डिस्प्ले कराना हो, क्योंकि पुट्स के अंदर मैं सिर्फ स्ट्रिंग का नाम देता हूँ और वही वैल्यू डिस्प्ले होगी। लेकिन इस वक्त मैं ये भी कराना चाहता था, हेलो भी साथ में लिखा हो, लाइन चेंज भी हो, तो मैंने प्रिंट एफ प्रेफर किया है, लेकिन आप पुट्स भी यूज़ कर सकते हैं। फिर आपको दो मरतबा पुट्स यूज़ करना पड़ेगा, एक मरतबा हेलो डिस्प्ले कराने के लिए और एक मरतबा प्रिंट के लिए, ठीक है। यानी आपको क्या करना पड़ जाएगा, अगर यही सेम आउटपुट चाहिए, पहले आप लिखेंगे पुट्स या दो मरतबा प्रिंट एफ लिख लें या दो मरतबा पुट्स लिख लें, और इसके अंदर मैं लिख रहा हूँ कि मुझे चाहिए भाई हेलो, दो मरतबा ये, और फिर उसके बाद मैंने कहा कि फिर मैं करूँगा पुट्स और इसके अंदर मैं सिंपली लिख दूँगा नेम। तो आप देख रहे हैं मुझे दो लाइनें लिखनी पड़ रही हैं इस केस में, और दूसरी लाइन लिखने में क्या इशू आ गया, अच्छा पुट्स का ये टी लिखना, ठीक है। तो इस केस में देख लेते हैं क्या आउटपुट आता है, ठीक है। एक चीज़ तो आपने नोटिस ये करी कि लाइन हेलो के बाद खुद ब खुद चेंज हो गई, तो इससे ये पता लगता है कि पुट्स का फंक्शन ऑटोमेटिकली लाइन चेंज कर देता है प्रिंट कराने के बाद, तो मुझे एग्जैक्ट आउटपुट नहीं मिला। तो इस जगह पे फिर मुझे इसका मतलब है क्या यूज़ करना पड़ेगा, प्रिंट एफ ही यूज़ करना पड़ेगा। अब मैं प्रिंट एफ यूज़ करता हूँ तो क्या होता है, तो अब मेरा आउटपुट सही आ रहा है, ठीक है। लेकिन बात वही है कि अगर मुझे एक प्रिंट एफ भी यूज़ करना पड़े, एक पुट्स भी यूज़ करना पड़े, तो बेहतर नहीं है कि मैं सिंपली एक प्रिंट एफ ही यूज़ करूँ। तो इसीलिए मैंने कहा कि मैं यहाँ पर प्रेफर कर रहा हूँ कि ये लिखने के बजाय सिंपली क्या लिखूँ, ये लिख दूँ। इसमें एक ही प्रिंट एफ है और काम मेरा चल जाएगा। तो इस सिचुएशन के लिहाज से it's better कि मैं सिंपल प्रिंट एफ लिख दूँ और इसका रिजल्ट भी सेम ही है।
ठीक है, तो यहाँ पे लेते हैं हम ब्रेक और ब्रेक के बाद इस टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं जो कि है हमारे पास प्री डिफाइंड Functions, क्योंकि सेशन का टाइम ऑलमोस्ट अप हो रहा है, तो हम यहाँ पे ले लेते हैं ब्रेक। तो आप ज्वाइन कर लीजिए फाइव मिनट्स में। फिर क्लास तो रिज्यूम कर लेते हैं। ब्रेक से पहले हमने स्ट्रिंग्स की बिल्कुल बेसिक्स देखी कि हम स्ट्रिंग को कैसे इनपुट ले सकते हैं और कैसे हम आउटपुट या प्रिंट करा सकते हैं स्ट्रिंग वेरिएबल को, ठीक है, या स्ट्रिंग डेटा टाइप को या डेटा स्ट्रक्चर, ठीक है। अब आते हैं हम एक दूसरे टॉपिक पे और इसमें हमने डिस्कस करने हैं कुछ pre defined string function. Pre defined function से मुराद यह है कि आपके पास स्ट्रिंग आखिर इतने एम्फेसाइज करके एक टॉपिक इसीलिए बताया गया है कि इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, काफ़ी ज़्यादा है। यानी आप डे टू डे लाइफ में जिस डेटा टाइप से सबसे ज़्यादा डील कर रहे होते हैं वो स्ट्रिंग ही है। इस, इस, इसको आप इस तरीके से देख सकते हैं कि आप से टेक्स्ट मैसेज टाइप करते हैं वो भी स्ट्रिंग है। आप कोई वर्ड डॉक्यूमेंट बनाते हैं उधर भी आप स्ट्रिंग से डील कर रहे हैं। आप कहीं लॉगिन करते हैं, फेसबुक पे लॉगिन करते हैं तो आप वहाँ पे ईमेल एंटर करते हैं तो वो जाके स्ट्रिंग डेटा स्ट्रक्चर में सेव होती है। आप पासवर्ड करते हैं वो भी स्ट्रिंग में जाके सेव होता है। आप किसी भी जगह पे चले जाएं तो आप ऑनलाइन तो आप कहीं पे भी किसी भी वेबसाइट किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की लॉगिन स्क्रीन पर आपको हमेशा जिस डेटा टाइप से डील करना पड़ता है वो डेटा टाइप है स्ट्रिंग, ठीक है। तो इसी वजह से स्ट्रिंग लाइब्रेरी पर कुछ जो है हमारे पास इतना ज़्यादा इस्तेमाल है, तो कुछ फंक्शंस जो बार बार हमें ज़रूरत पड़ती थी फंक्शनैलिटी की, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, जिसमें से स्कैन करना, स्कैन करने वाला इशू जो था उसको रिजॉल्व कर दिया उन्होंने गेट्स फंक्शन पहले से बना। तो इस तरह और भी बहुत सारी चीज़ें जिसकी डे टू डे बेसिस पर यह बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, तो उन्होंने क्या किया कि एक लाइब्रेरी ही बना दी स्ट्रिंग नाम की और उसके अंदर वो फंक्शंस मौजूद हैं, ठीक है। तो हम उस लाइब्रेरी की बात कर रहे हैं जिसका नाम है स्ट्रिंग डॉट एच और उसमें ये सारे फंक्शन मौजूद हैं जो इस टेबल में, और इसके अलावा भी कई फंक्शन मौजूद। तो थोड़ा थोड़ा मैं इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ, फिर हम इनको इन एक्शन देख लेंगे कुछ फंक्शंस को इन एन एग्जाम्पल, ठीक है। तो एक फंक्शन है S T R C P Y, ठीक है, शॉर्ट फॉर स्ट्रिंग कॉपी, ठीक है, शॉर्ट फॉर स्ट्रिंग कॉपी।
इसका काम क्या होता है कि एक ऐसा फ़ंक्शन अगर आप इसको दो इनपुट सप्लाई करें तो ये कॉपी कर देता है content of one string into another ठीक है? यानी ये इसको कॉपी करेगा हेलो को एस वन क्यों ऐसा है? मैं स्ट्रिंग को डायरेक्टली इक्वल्स टू लिख के कॉपी नहीं कर सकता। Equals to operator single variable को कॉपी करने के लिए होता है। यानी मैं एक्स इक्वल्स टू फाइव लिख रहा हूँ, हो जाएगा। लेकिन मैं स्ट्रिंग है मेरे पास, एक नेम नाम का, मैं इक्वल्स टू हेलो लिख रहा हूँ तो वहाँ पे मेरे पास कंपाइलेशन एरर आ जाएगा और ये भी मैं करके वेरीफाई भी कर दूँगा कि स्ट्रिंग को आप as it is equals to से कॉपी नहीं कर सकते। तो अगर आपको कॉपी करने की ज़रूरत पड़ती है तो आप ये फ़ंक्शन यूज़ करें या फिर पूरी वही लॉजिक खुद से बनाएँ वाइल लूप लगाएँ और फिर जाके ये फ़ंक्शन इम्प्लीमेंट करें। तो स्ट्रिंग कॉपी मेरे लिए ये आसानी पैदा करता है कि मैं पूरा का पूरा स्ट्रिंग एक ही इंस्ट्रक्शन में कॉपी कर सकता हूँ। फिर दूसरा फ़ंक्शन स्ट्रिंग एन कॉपी है। एन कॉपी में कुछ नहीं होता, एक एडिशनल पैरामीटर आ जाता है। वो ये बताता है कि कितने करेक्टर कॉपी करने, यानी पूरा का पूरा स्ट्रिंग कॉपी नहीं करना चाह रहे हो सकता आप सबसेट कॉपी करना चाह रहे हो तो आप फाइव बता देंगे तो शुरू के फाइव करेक्टर्स को कॉपी करेगा, बाकी को छोड़ देगा। ठीक है? स्ट्रिंग कंकैटिनेशन ये तो बहुत ज़्यादा ही यूज़ होता है। स्ट्रिंग कंकैटिनेशन से मुराद है कि मैंने इसकी एग्जांपल पहले भी दी थी, जहाँ बाइनरी वाली एग्जांपल कर रहे थे हम। कंकैटिनेशन में मैंने वो पूरी आपको ट्रेन के कैरेज डब्बों वाली एग्जांपल दी थी, बिल्कुल वही काम है कि अगर आपको दो अलग अलग स्ट्रिंग्स को कंकैटिनेट करना है, यानी बैक टू बैक लगाना है तो आप यूज़ करेंगे स्ट्रिंग कंकैटिनेट। तो इससे क्या होगा, फ़र्स्ट वाले स्ट्रिंग के बाद सेकंड वाला स्ट्रिंग आ जाएगा, उसके फ़ौरन बाद इन कंकैटिनेट हो जाएगा उसकी बैक साइड से। एप्लीकेशन इसकी क्या है? एप्लीकेशन इसकी ये है कि आप किसी भी साइट पे जाते हैं तो आपसे पूछता है फ़र्स्ट नेम एंटर करें, लास्ट नेम एंटर करें, आप करते हैं। लेकिन जब आप लॉगिन करके आते हैं तो आप देखते हैं कि आपका फ़र्स्ट और लास्ट यानी मिला के फुल नेम डिस्प्ले हुआ हुआ है। ऐसा ही होता है ना, फ़र्स्ट नेम और लास्ट नेम एंटर किया होता है, लेकिन वो खुद ही से आपका फुल नेम जनरेट कर लेता है। तो फुल नेम जनरेट कैसे करता है? आपके फ़र्स्ट नेम के आगे कंकैटिनेट कर देता है आपका लास्ट नेम। तो इससे ऑटोमेटिकली क्या होता है, आपका जो है दो स्ट्रिंग्स का डेटा कंबाइन होकर एक वन डेट स्ट्रिंग में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, तो ये किसकी प्रैक्टिकल एप्लीकेशन मैंने आपको बता दी, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम से वो फुल नेम बनाया जा सकता है। Then string N concatenate में भी एन का फैक्टर यही बता रहा है कि आप पूरा स्ट्रिंग कंकैटिनेट ना करना चाहते हो, हो सकता है आप उसमें से कुछ सेलेक्टिव करेक्टर करना चाहते हो, तो ये भी हो सकता है।
इसके बाद है स्ट्रिंग सी एम पी यानी स्ट्रिंग कंपेयर। स्ट्रिंग कंपेयर का फंक्शन जैसे कि नाम ही बता रहा है, दो स्ट्रिंग को कंपेयर करेगा, यानी दो स्ट्रिंग्स कंपेयर किए जाते हैं और दो स्ट्रिंग्स में अब हो सकता है वो स्ट्रिंग इक्वल हो, हो सकता है वो स्ट्रिंग इक्वल ना हो। कंपैरिजन सिर्फ ये बताता है कि मैं एग्जैक्टली दो स्ट्रिंग को जो कंपेयर कर रहा हूँ वो दोनों इक्विवेलेंट हैं या नहीं है। तो इसकी थोड़ी सी डिटेल पढ़ लेते हैं। कह रहे हैं कंपेयर करेगा स्ट्रिंग वन एंड स्ट्रिंग टू को अल्फ़ाबेटिकली। अल्फ़ाबेटिकली का मतलब ये है कि फर्स्ट वाले को फर्स्ट वाले से, सेकंड वाले को सेकंड वाले से, थर्ड वाले को थर्ड वाले से एंड सो ऑन। और ये केस सेंसिटिव भी है, यानी capital A is not equivalent to small A. ये कैपिटल ए को कैपिटल ए ही होगा दूसरे में तो इक्वल कहेगा, वरना नॉट इक्वल कहेगा। Returns a negative value if S one should precede S two, ठीक है, और zero if the strings are equal and positive value if S two should precede S one, ठीक है। तो इसमें ये कह रहे हैं कि अगर इक्वल है तो बहुत सिंपल सी बात है, ये जीरो रिटर्न करेगा, लेकिन अगर, अ, एस वन शुड प्रीसीड्स, यानी एस वन, अ, अ, के जो करेक्टर में हो सकता है कंपैरिजन कर रहा था, तो एस वन में एस वन कह रहा है पहली वाली पोजीशन को और एस टू कह रहा है दूसरी पोजीशन को, तो एस वन में अगर ज़्यादा बड़ा करेक्टर आ जाए as compare to S two तो ये नेगेटिव नंबर दे रहा है, और अगर अपोजिट हो जाए यानी एस टू में बड़ा करेक्टर आ जाए एस वन से तो ये फिर पॉजिटिव देगा, अदरवाइज नेगेटिव दे रहा है, ठीक है। तो इसमें तीन पॉसिबिलिटीज़ हैं। जीरो तो इक्विवेलेंट के लिए है, लेकिन नॉट इक्विवेलेंट जो कि हमें फ़र्क नहीं पड़ता नॉर्मली इतना कि वो पॉजिटिव आ रहा है नेगेटिव, हमें ये बताना होता है स्ट्रिंग में नॉर्मली इक्वल है या नहीं है। तो हम देखते हैं जीरो है तो इक्वल है, जीरो नहीं है तो नॉट इक्वल, फिर चाहे वो पॉजिटिव नंबर हो चाहे नेगेटिव नंबर हो। तो इसीलिए इसमें इतना कंफ्यूज ना होइएगा कि कब पॉजिटिव आएगा नेगेटिव, आप ट्राई करके देख लें, आपको पता लग जाएगा कि कब पॉजिटिव देता है कब नेगेटिव। स्ट्रिंग एन कंपेयर में भी वही बात है कि कितने कैरेक्टर को कंपेयर करना है आप ये बता सकते हैं, सिर्फ उतने ही कंपेयर करेगा। स्ट्रिंग लेंथ सबसे ज़्यादा यूजफुल फंक्शन। आपको किसी भी स्ट्रिंग की लेंथ अगर पता करनी हो, आपको नहीं पता लेंथ क्या है, आप अगर चाहते हैं फंक्शन में आपको लेंथ पता लग जाए तो आप सिंपली क्या करेंगे, इसको एक स्ट्रिंग पास करेंगे, ये रिटर्न कर देगा आपको उसकी लेंथ। लेंथ समझ रहे हैं ना कि इसमें कितने करेक्टर हैं। थोड़ी देर पहले मैंने बताया, पिछली लैब में एम्फेसाइज किया कि लेंथ और साइज में फ़र्क है। ये लेंथ रिटर्न करेगा, ठीक है। और लेंथ की इंपॉर्टेंस यही है कि आपको लेंथ या लेंथ पता होना ज़रूरी नहीं है, आप किसी भी वक्त स्ट्रिंग से लेंथ खुद ब खुद पता लगा सकते हैं।
ठीक है, तो एक एग्जांपल कर लेते हैं जिसमें हम इन फंक्शन को यूज़ कर लेते हैं। तो इसको मैं टाइप कर लेता हूँ। क्या है, सिंपली मैंने तीन स्ट्रिंग्स लिए हैं, दो स्ट्रिंग को मैंने वैल्यू दी है, तीसरा मैंने अनडिक्लेयर इनिशियलाइज रखा है, फिर लेंथ है, कॉपी का फंक्शन मैंने यूज़ किया है, कंकैटिनेशन का फंक्शन यूज़ किया है और स्ट्रिंग लेंथ का फंक्शन यूज़ किया है। ठीक है, तो ये हम करके देख लेते हैं। जस्ट अ मिनट। अच्छा, तो हमारे पास है प्री डिफाइंड फंक्शन का टास्क। न्यू फाइल ले लेते हैं हम और इसमें वही है हमारे पास हैश इंक्लूड और इसमें आएगा हमारे पास S T D I O dot H और फिर वही I N T main return zero. ठीक है, इसके अलावा मुझे इस प्रोग्राम में एडिशनल क्या करना है, चूँकि मैं स्ट्रिंग लाइब्रेरी के फंक्शन से डील कर रहा हूँ तो इसमें मुझे एक और लाइब्रेरी इंक्लूड करानी है, हैश इंक्लूड। ठीक है, और उस लाइब्रेरी का नाम है स्ट्रिंग डॉट एच। ठीक है, ये स्ट्रिंग से डील करेगी, ये ऐड करा दी एडिशनल। सेव इसको मैं कर लेता हूँ स्ट्रिंग या प्री डिफाइंड फंक्शन, प्री डिफाइंड स्ट्रिंग कर लेते हैं ताकि मीनिंगफुल नेम हो जाए। ठीक है, नेम डजेंट मैटर, लेकिन मैंने इसको प्री डिफाइंड स्ट्रिंग का नाम दे दिया। ठीक, अब मुझे करना है कोड, तो कोड कर लेते हैं इसका। मुझे स्ट्रिंग चाहिए, मैंने करेक्टर एस टी आर वन लिया और मैंने इसको क्या किया, साइज़ भी दिया हुआ है आई थिंक, ठीक है दिया हुआ है, कुछ भी रख सकते हैं, लेकिन ट्वेल्व है तो मैं ट्वेल्व ही फॉलो कर लेता हूँ। और इसमें डाल देते हैं हेलो। ठीक है, और इसके बाद सेम लाइन कॉपी कर लेता हूँ टाइम बचाने के लिए। और स्ट्रिंग टू नेम है इसका, इसको दिया गया है वर्ल्ड, ठीक है, एक स्ट्रिंग थ्री है। इसको साइज़ डबल कर देना चाहिए क्योंकि मैं इसमें शायद कंकेटिनेशन करूँगा, तो मैं इसका साइज़ ट्वेंटी फोर रख लेता हूँ। ट्वेंटी फोर होगा होपफुली, सेम ही रखा हुआ है, लेकिन इट्स बेटर कि अगर मैं कंकेटिनेशन करने वाला हूँ तो बारह इसमें पॉसिबल है, बारह इसमें पॉसिबल है, तो मैं साइज़ चौबीस रख लूँ। ठीक है, मैंने इसलिए ट्वेंटी फोर साइज़ रख लिया। उसके अलावा I N T length नाम का मैंने एक वेरिएबल भी ले लिया। अच्छा, अब मैं अगर एज it is करना चाह रहा हूँ तो ऐसा कर लेते हैं कि इसको मैं साइड बाय साइड करके देख लेता हूँ ताकि मुझे बार बार स्विच ना करना पड़े। ठीक है, अब मेरे पास प्रोग्राम इस तरीके से आ गया। बाय the way, अगर आप जानना चाह रहे हो कि मैंने साइड बाय साइड किस तरह अरेंज किया, तो उसका तरीका बड़ा सिंपल सा है। आप किसी भी स्क्रीन को फोकस करें, यानी सेलेक्ट करने के बाद विंडो की प्रेस करते हुए कर्सर की से लेफ्ट या राइट प्लेसमेंट कर दें। जी, मैंने जिसको लेफ्ट पे प्लेस किया तो खुद ब खुद लेफ्ट अलाइन हो गई, और जिसको मैंने राइट पे प्लेस करना है तो मैंने उसको राइट अलाइन कर दिया। ठीक है, तो अब मुझे बार बार बैक एंड फोर्थ नहीं करना पड़ेगा, मैं यहीं से देख के लिख सकता हूँ। तो पहले मैंने फंक्शन लिखा है S T R C P Y, ठीक है, और मैं कॉपी कर रहा हूँ simply S T R three में कौन से content, S T R one के कंटेंट। तो इससे एक्चुअली क्या होगा, इससे ये होगा कि एस थ्री में क्या चला जाएगा, S T R three will become, इसमें भी क्या बन जाएगा, मैं एरो यूज़ कर देता हूँ ताकि कंफ्यूज ना हो, इसमें भी चला जाएगा हेलो। ठीक है, एरो करूँगा तो आप कहेंगे सर इक्वल्स टू क्यों नहीं हुआ। अभी इस चीज़ को भी वेरीफाई कर लेंगे। और प्रिंट कराना है तो सिंपली मैं प्रिंट एफ करा देता हूँ। ठीक है, अच्छा इन्होंने पूरा मैसेज प्रिंट करा हुआ है तो मैं भी कर लेता हूँ। और पूरा मैसेज प्रिंट करने की ज़रूरत क्या है, मैं यहाँ से कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ, यही लाइन लिख लेते हैं यहाँ पे, तो ये डिट्टो आ जाएगी आउटपुट पे। और इसका रिजल्ट जो है वही बन रहा है परसेंट एस। लाइन चेंज कर लेते हैं और उसके बाद simply S T R three print करा। ठीक है, और फिर मुझे क्या करना है, स्ट्रिंग कंकैटिनेट करना है, और कंकैटिनेशन में अच्छा कंकैटिनेशन में इन्होंने उसमें नहीं की तो ठीक है एस टू में की है। और दूसरा फ़ंक्शन क्या है S T R C A T use किया गया है और इसमें कौन कौन से यूज़ हुए हैं एस टी आर वन पहले लिखा गया है और एस टी आर टू बाद में लिखा गया है। और इससे क्या होगा एक्चुअली जो चेंजेस आएँगे वो ये आएँगे कि S T R one will become hello ठीक है, और उसके साथ साथ चूँकि वो दूसरा है W R L D hello world बन जाएगा, ठीक है। एक्सपेक्टेड रिजल्ट मैं सामने लिखता जा रहा हूँ। और फिर इसमें भी लिख देते हैं कि अगर मैंने वन टू किया और S T R C A T किया तो इसका रिज़ल्ट जो चेंज होके आएगा वो एस टी आर वन में आएगा, पहले वाले में रिज़ल्ट आता है, ठीक है। फिर है मेरे पास लेंथ वाला फंक्शन और लेंथ में मैं लगा लेता हूँ S T R L E N और अब मैं लेंथ किसकी फाइंड आउट करना चाहूँगा, एस टी आर वन की, यानी पहले वाले स्ट्रिंग की। तो पहले वाले स्ट्रिंग की लेंथ भी पता कर लेंगे, print F S T R length S T R one, ठीक है। और ये इक्विवेलेंट आ गया मेरे पास। लेंथ चूँकि एक नंबर है तो परसेंट डी यूज़ करूँगा इसके लिए, percent D and that's it length, ठीक है। तो ये मैंने कॉमनली यूज़ आपके जो स्ट्रिंग लाइब्रेरी के फंक्शन है लेंथ का, कंकैटिनेशन का और कॉपी का, इसमें लिख लिया है। और वापस आ जाता हूँ, इस स्क्रीन को भी जूम कर लेते हैं और उस स्क्रीन को भी हम जूम कर लेते हैं, ठीक है। तो ये प्रोग्राम टाइप मैंने कर लिया है। अब मुझे इसको कंपाइल एंड एग्जीक्यूट करके देखना है। पहले तो ऑब्जर्व करेंगे कि इसके रिजल्ट क्या आते हैं, फिर इसमें मॉडिफिकेशन करके जो हमारे जहन में सवाल हैं हम उसे रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे। सेव, कंपाइल, कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर मैं ऊपर से स्ट्रिंग लाइब्रेरी हटा देता हूँ तो देखते हैं क्या होता है, क्या एरर आते हैं या नहीं। सेव, कंपाइल, तो क्या कह रहे हैं कि built in function S T R C P Y, S T R C A T और लेंथ, ये जो हैं आपने यूज़ किए हैं, ये सही बात नहीं है क्योंकि मैंने लाइब्रेरी इंक्लूड नहीं कराई, तो ये मैंने लाइब्रेरी इंक्लूड करा दी, ठीक है। अब ये वार्निंग आ रही है क्योंकि हो सकता है कि अब ये इसका लेवल वार्निंग कर दिया गया है कि ये फंक्शन हो एस टी डी I O में भी कहीं ना कहीं इन्होंने असाइन कर दिया, लेकिन ये जो है ओरिजिनली बिलोंग करते हैं स्ट्रिंग डॉट एच को, तो इसलिए आप देखें इस पर बिल्कुल भी एरर नहीं दे रहा, वरना ये अनडिक्लेयर का इसको मैसेज देना चाहिए था, एरर देना चाहिए था, इसने वार्निंग दी थी, ठीक है। कंपाइल हो गया, रन करके देख लेते हैं, ठीक है। ध्यान रहे कि मेरे शुरू में इनिशियल कंटेंट है हेलो वर्ल्ड, तो मैंने इसको रन किया। अच्छा, मैं एक और क्लैरिटी के लिए काम कर लेता हूँ, इनसे पहले भी लाइन को चेंज कर देता हूँ इसमें, ताकि ना हमें रीड करना आसान रहे।
सेव कंपाइल एग्जीक्यूट ठीक है तो अगर आप देखें कॉपी किया है मैंने और कॉपी करने का प्रिंट करा रहा हूँ S3 को। ठीक है तो S3 के कंटेंट आप देख रहे हैं, जो S1 के थे वो कॉपी होकर चले गए S3 में, जबकि इनिशियली S3 empty था। तो इसका मतलब है ये S T R C P Y का फ़ंक्शन वैसे ही काम कर रहा है जैसे मैंने एक्सपेक्ट किया था और कमेंट में मैंने लिख दिया था कि एस थ्री में मेरे पास हेलो आ जाना चाहिए। दूसरा फ़ंक्शन जो मैंने स्ट्रिंग कंकैटिनेट किया उसमें अच्छा ध्यान रहे एस थ्री में वैल्यू कॉपी हुई है एस वन की वैल्यू चेंज नहीं हुई। चेंज हमेशा इसमें लेफ़्ट हैंड साइड वाले उसकी होती है वेरिएबल की। तो एस टी आर थ्री की चेंज हुई थी एस वन में भी हेलो पड़ा हुआ है एस थ्री में भी हेलो पड़ा हुआ है। फिर मैंने कंकैटिनेशन की एस वन में एस टू लगा दिया। अब मेरी एस वन की वैल्यू चेंज हो जाएगी और चूँकि कंकैटिनेट कर रहा हूँ तो हेलो के आगे क्या लग जाएगा? वर्ल्ड विदाउट स्पेसेस क्योंकि मेरे स्ट्रिंग के अंदर मैंने अगर आप देखें तो हेलो और वर्ल्ड में कहीं पे भी स्पेस नहीं है ऊपर। अगर मैं वर्ल्ड के दरमियान स्पेस चाहता हूँ तो आप बताएँगे मुझे क्या करना पड़ेगा, आप सजेस्ट करें। अगर फ़र्स्ट नेम और लास्ट नेम लिखता हूँ कहीं साइड पे होते हैं तो उसमें बीच में स्पेस होता है, मैं स्पेस कैसे इंट्रोड्यूस कराऊँ ये अब आप बताइए मुझे सोच के चैट बॉक्स में। तब तक मैं आगे बता रहा हूँ लेंथ पे। और लेंथ की बात की जाए तो कह रहे हैं length of S T R one is ten. Count कर लेते हैं क्या लेंथ टेन ही है मेरे पास, तो काउंट कैसे होगा जी लेंथ को? मैंने काउंट किया हेलो के लिए एक दो तीन चार, हेलो तक पाँच हो गए, छः सात आठ नौ दस, तो मेरी लेंथ क्या आ रही है? टेन ही आ रही है, excluding null character. Null character मैंने बताया था लेंथ का पार्ट नहीं होता, ठीक है। तो इसने मुझे लेंथ बता दी स्ट्रिंग वन की, नई लेंथ, पहले तो फाइव थी लेकिन अब चेंज होके वो क्या हो गई है, टेन हो गई, ठीक है। तो सिंपल कंकैटिनेशन हुई है, लेंथ का फ़ंक्शन कैसे काम करता है, कॉपी का फ़ंक्शन कैसे काम करता है आपको पता चल गया। मैं एक काम और करता हूँ, यहाँ पे कंपैरिजन का फ़ंक्शन भी आपको दिखा देता हूँ करके, ठीक है। कंपैरिजन का फ़ंक्शन भी कर लेते हैं ताकि आपको उसका भी आइडिया मिल जाए। तो यहाँ पे हम कर लेते हैं कंपैरिजन, और कंपैरिजन में डायरेक्टली कर लेता हूँ प्रिंट एफ में, प्रिंट एफ, और प्रिंट एफ में मैंने कर लिया सी एम पी, ठीक है। और किसका करवा लेता हूँ, फर्स्ट और सेकंड करा लेता हूँ या फर्स्ट और थर्ड भी करा सकता हूँ। तो मैं फर्स्ट और सेकंड को करा के बता देता हूँ आपको। एस टी आर वन और एस टी आर टू को अगर मैं कंपेयर कराता हूँ, ठीक है, तो इसका रिज़ल्ट क्या आएगा।
और सिंपली मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ अपना S T R C M P और अच्छा रिज़ल्ट इसका एस नहीं आएगा, इसका रिज़ल्ट इंटीजर आता है परसेंट डी और S T R C M P किस किस को करा रहा हूँ? S T R one comma S T R two ठीक है, लाइन चेंज इधर कर लेते हैं, देख लेते हैं कि इस सूरत में मेरे पास रिज़ल्ट क्या आता है। कंपाइल एग्जीक्यूट तो चूँकि मेरे पास आप एस वन और एस टू इक्वलेंट नहीं है तो आपने देखा ज़ीरो नहीं आया, बल्कि मेरे पास नेगेटिव नंबर है। अब नेगेटिव नंबर क्यों आ रहा है? नेगेटिव नंबर इसलिए आ रहा है कि देखा जाए तो स्ट्रिंग वन में एच से स्टार्ट हो रहा है, पहले ही फेल हो जाएगा, एच और डब्ल्यू है, कंपेयर होगा, एच जो है छोटा है, डब्ल्यू जो है बड़ा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि सेकंड वाला स्ट्रिंग ग्रेटर है और फ़र्स्ट वाला स्ट्रिंग जो है स्मॉलर है, ठीक है। तो उस केस में मेरे पास नेगेटिव नंबर आ रहा है। लेकिन मैं अगर इसमें सिर्फ एक चीज़ चेंज कर देता हूँ, चीज़ चेंज क्या करनी है कि मैंने एच कैपिटल कर दिया, एच स्मॉल कर दिया। अब एच स्मॉल आपको पता है कि उसका कोड बड़ा होता है और कैपिटल डब्ल्यू का कोड छोटा होता है, तो सिर्फ मैंने एच को स्मॉल किया। अब आपको पता है कि एच जो है वो उसका कोड का वेटेज बढ़ चुका है, तो अब देखिए मेरा रिजल्ट पॉजिटिव आना शुरू हो जाएगा, सही। तो इस केस में मेरा रिजल्ट पॉजिटिव हो गया क्योंकि capital W is smaller than smaller H, small H, ठीक है। तो इस वजह से आपने देखा कि अगर फर्स्ट वाला स्ट्रिंग बड़ा है तो पॉजिटिव, फर्स्ट किसे कह रहा हूँ, फर्स्ट में नाम पे नहीं जाइएगा, फर्स्ट का मतलब है इस पोजीशन पे जो वाला लिखा हुआ है, ठीक है। अगर मैं इस पे एस टू रख दूंगा तो स्ट्रिंग टू को मैं फर्स्ट कहना शुरू कर दूंगा, ठीक है। इस वक्त मैं इसको स्ट्रिंग टू को रख दूंगा तो मैं इसको इसको फर्स्ट स्ट्रिंग कहना शुरू कर दूंगा, ठीक है। तो इस वक्त देखा जाए तो फर्स्ट स्ट्रिंग जो है वो, और फर्स्ट स्ट्रिंग कर दिया चेंज, तो इधर भी मैं टू लिख देता हूँ और इधर भी मैं वन लिख देता हूँ। कंपाइल एग्जीक्यूट। तो मेरा रिजल्ट वन इसलिए आ रहा है कि मेरा first string is greater than my second string, ठीक है। फर्स्ट स्ट्रिंग स्ट्रिंग टू है जो कि वर्ल्ड है, डब्लू से शुरू हो रहा है, और सेकंड स्ट्रिंग मेरा जो है हेलो है जो एच से शुरू हो रहा है। तो मैं कह सकता हूँ कि यहीं पे पहले ही करेक्टर पे फैसला हो गया और ये पता लग गया कि मेरा जो है फर्स्ट स्ट्रिंग ग्रेटर है। तो ये आ गया। अगर मैं इक्विवेलेंट टेस्ट करना चाहता हूँ तो मैं इसको भी हेलो कर देता हूँ, ठीक है। दोनों हेलो हेलो कर दिए तो आप देखिएगा रिजल्ट मेरा उसका ज़ीरो आ रहा होगा। एक सेकंड, क्या गड़बड़ की है मैंने, हेलो हेलो ही तो लिखा है, किसको मैंने ज़ीरो किया है, hello and hello, string one string two.
सब कुछ सेम है, सब कुछ सेम है। कहीं पर स्पेस या अच्छा यहाँ पे तो स्ट्रिंग कंकैटिनेट हो चुका है ना, इस लाइन को मैं पहले लिखता हूँ। कंकैटिनेशन से पहले, सबसे पहले लिख लेते हैं, ठीक है? इसीलिए उसने बोला। कंकैटिनेशन से पहले चले जाते हैं और अब चेक कर लेते हैं। अब इसका रिज़ल्ट ज़ीरो आ रहा ठीक है? तो जब मैं दोनों स्ट्रिंग सेम दूँगा तो इसका रिज़ल्ट ज़ीरो आ जाता है। तो ये हैं कुछ यूज़फुल फ़ंक्शन स्ट्रिंग लाइब्रेरी के, जिनसे आप डील करते रहेंगे। अब आ जाता हूँ उस बात की तरफ़ कि अगर मैं ये स्ट्रिंग कॉपी के बजाय सिंपली ये लिखने की कोशिश कर लेता कि भाई S T R three equals to S T R one तो मेरा काम हो जाना चाहिए था। मैं अभी तक इसी तरह कॉपी करता आया हूँ ना मतलब ए की वैल्यू बी में कॉपी करनी है, जैसे हम कर टेम्प इक्वल्स टू एक्स और एक्स इक्वल्स टू वाई करते हैं, ऐसे ही करते हैं। तो अब चेक कर लेते हैं कि ऐसे पॉसिबल है या नहीं। तो यहाँ पे एक एरर जनरेट हुआ है और एरर कह रहा है assignment to expression with array type ठीक है? असाइनमेंट ऑपरेशन एरे को डायरेक्टली आप कॉपी नहीं कर सकते, ना एरे को और ना स्ट्रिंग को, क्योंकि string itself is a array of character तो एरे को जब भी आपने देखा कॉपी करना हो, कुछ भी करना हो, मैं पूरी लूप लगा के करता हूँ तो स्ट्रिंग में भी मुझे पूरी की पूरी लूप लगानी पड़ेगी। या फिर मेरे पास स्ट्रिंग लाइब्रेरी के बिल्ट इन फ़ंक्शन मौजूद हैं, मैं उन्हें यूज़ कर लेता हूँ और डायरेक्टली कॉपी कर लेता हूँ। जो फ़ंक्शन ये फ़ंक्शन एक्चुअली लूप से ही इंप्लीमेंट हुए हैं, यानी इनके बैकग्राउंड में लूप ही लगी हुई है। और इसको हम थ्योरी में डिस्कस करेंगे और नेक्स्ट लैब में भी इस पर हम फोकस करेंगे कि ये कैसे इंप्लीमेंट होते हैं। ठीक है? तो हम डायरेक्टली इक्वल्स टू का ऑपरेटर यूज़ नहीं कर सकते। एक मिस्टेक जो हो जाती है, क्योंकि हम यूज़ टू होते हैं इक्वल्स टू से कॉपी करने के लिए तो स्ट्रिंग और एरे में ध्यान रखिएगा इक्वल्स टू से कॉपी नहीं होती। आपको करेक्टर बाय करेक्टर या इंटीजर बाय इंटीजर एक एक करके कॉपी करना पड़ता है। तो स्ट्रिंग लाइब्रेरी में तो आसानी है, बने बनाए फ़ंक्शन है, मुझे नहीं करना, लेकिन अगर यही काम आपको एरे से करने का कह देता है, यानी मैं कहता copy contents of array one into array two तो आप फंस जाते, फिर वो स्ट्रिंग नहीं होते और इंटीजर या फ्लोट डेटा होता तो आपको लूप लगा के खुद ही एक एक करके सारे करेक्टर को एक एक करके सारे एलिमेंट्स को कॉपी करना पड़ता। ठीक? तो ये हो गया। इसके अलावा क्या है हमारे पास लैब में? अच्छा passing array to a function कह रहे हैं एरे को आप फ़ंक्शन को आप बिल्कुल वैसी स्ट्रिंग पास कर सकते हैं जैसे आप एरे पास करते हैं, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है string is an array of character तो कोई नई बात नहीं है। तो आप देख सकते हैं इस एग्जांपल को मैं करके नहीं दिखा रहा। ये देखें सिंपल करेक्टर एरे लिख दिया गया और यहाँ पे क्या किया गया, मैंने डिस्प्ले स्ट्रिंग का एक फ़ंक्शन बना दिया जिसके अंदर मैंने प्रिंट एफ़ लिखा और वही मुझे ज़रूरत पड़ रही थी ना एक प्रिंट एफ़ और एक पुट्स की तो मैंने एक दफ़ा बना दिया। तो इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बस इसमें बताने वाली बात सिर्फ़ ये है कि आपको याद होगा मैंने कहा था जब भी आप एरे फ़ंक्शन को पास करेंगे तो आप हमेशा दो चीज़ें पास करते हैं, एक एरे का बेस एड्रेस जो कि यहाँ पे भी हो रहा है, और दूसरी चीज़ क्या बताई थी मैंने क्लास, याद दिलाइएगा। एरे के लिए मैंने बताया था कि एरे को जब भी फंक्शन को पास करेंगे तो आप दो चीज़ें पास करते हैं, एक तो एरे का बेस एड्रेस और दूसरी चीज़ क्या थी, चलिए मैं बता देता हूँ टाइम शॉर्टेज की वजह से। दूसरी चीज़ मैंने बताई थी कि मैं हमेशा एरे की लेंथ पास करता हूँ, ठीक है। दूसरी चीज़ मैंने बताई थी कि हमेशा जब भी मैं फंक्शन को पास करता हूँ एरे, तो एरे की लेंथ भी पास करता हूँ, और ये इसलिए इस तरह होता है कि लेंथ पास करने से मुझे पता लग जाता है, बेस एड्रेस से पता लगता है स्टार्ट कहाँ पे और लेंथ से पता लग जाता है एंड कहाँ पे। जबकि स्ट्रिंग में मुझे एंड बताने की ज़रूरत नहीं है, मुझे ऑलरेडी पता है स्ट्रिंग में एंड कहाँ पर है, और स्ट्रिंग के कोई भी लाइब्रेरी के फंक्शन में यूज़ करूँगा तो उन्हें पता है एंड कहाँ पर है, और वो कहाँ पर है, वो वहाँ पर है जहाँ पर क्या मिलेगा मुझे, नल करेक्टर, क्योंकि मैंने स्ट्रिंग का एंड को मार्क किया हुआ है। जब भी मैं इनिशियलाइज करता हूँ तो मैं उसे मार्क कर देता हूँ नल करेक्टर से, तो इसलिए मुझे लेंथ पास करने की ज़रूरत नहीं है। ऑटोमेटिकली जब भी मेरा कोई भी बिल्टन फंक्शन यूज़ करूँगा वो भी इस चीज़ को देखता है, ध्यान रखता है कि नल करेक्टर मिले तो यहाँ पर एंड कर देना। और अगर मैं अपना खुद कोई फंक्शन बनाऊंगा तो मुझे भी ये ध्यान रखना है कि जब तक नल करेक्टर ना मिले रीड करते रहो या प्रिंट करते रहो, जो मर्जी करते रहो, लेकिन जैसे ही नल करेक्टर मिले तो स्ट्रिंग एंड, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है आप लोगों ने कि इस वजह से हुआ है, ठीक है। तो ज़्यादा तर प्री डिफाइंड फंक्शन की आसान छोटी सी लैब थी हमारी, तो जल्दी ख़त्म हो गई है। मैं लैब टास्क एक्सप्लेन कर देता हूँ, नेक्स्ट सेशन नहीं लेना चाहूँगा। तब तक अगर आप लोगों को कोई क्यूरी हो तो आप चैट बॉक्स में पूछ सकते हैं, ठीक है। लैब टास्क वन कह रहे हैं write a program to find out whether user entered string is palindrome और नॉट। इसमें यूजर से इनपुट लेना है स्ट्रिंग और बताना है पैलिंड्रोम है या नहीं। आपको ऑलरेडी पता है पैलिंड्रोम किसे कहा जाता है, जिसको रिवर्स में पढ़ें तो भी सेम ही रिजल्ट आए, ठीक है। यानी फॉरवर्ड डायरेक्शन में पढ़ें, यानी L E V E L is a palindrome, C I V I C आजकल काफ़ी पॉपुलर है, is also a palindrome, ठीक है। तो आपको ये चीज़ वेरीफाई करनी है यूज़र से कि जो स्ट्रिंग यूज़र ने एंटर किया वो पैलिंड्रोम है या नहीं है, ठीक है। लेकिन इसके लिए आपको सेपरेट फंक्शन बनाना है पैलिंड्रोम का, ठीक है। तो फंक्शन का कॉन्सेप्ट भी यूज़ हो रहा है, प्लस स्ट्रिंग आ गई। सेकंड प्रोग्राम क्या कह रहा है, write a program that take string as input and arrange string in alphabetical order. ये तो बहुत ही आसान है। हिंट इसकी ये है कि आपने लास्ट टाइम लैब में सॉर्टिंग की, ठीक है। हिंट टास्क टू की क्या है, आपने सॉर्टिंग की, अल्फ़ाबेटिकली अरेंज करना है। यानी अगर कोई आपको देता है से इनपुट में आपके पास लिखा हुआ है, हम्म, मैं एक ऐसी दे देता हूँ, ब्रेव लिखा हुआ है, ठीक है, B R A V E. तो इसको अल्फ़ाबेटिकली अरेंज करना है। इसका मतलब है कि अल्फ़ाबेटिकली अरेंज कैसे होगा, पहले ए आ जाएगा, फिर बी आ जाएगा, फिर ई आ जाएगा, फिर आर आ जाएगा, फिर वी आ जाएगा। तो ये काम करना है। अब आप समझ गए कि इसमें सॉर्ट ऑफ सॉर्टिंग ही लगी हुई है। इसको अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करना है असेंडिंग में, तो आप अरेंज कर देंगे। अब आपको थोड़ी सी ट्विकिंग करनी पड़ेगी, बबल सॉर्ट के एल्गोरिथम में वो आप कर लीजिएगा, लेकिन ये ईजी टास्क है। टास्क थ्री क्या कह रहे हैं, write a program to reverse a string by passing it to sub function without string library function. ठीक है, तो इस फंक्शन को, इस वाले टास्क को सॉल्व करने के लिए तो कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, मतलब आपको पैलिंड्रोम चेक करना है तो रिवर्स करके आपको पता लग सकता है, यानी लाइब्रेरी में कोई रिवर्स का फंक्शन हो। लेकिन यहाँ पे कह रहे हैं आप रिवर्स का फंक्शन यूज किए बगैर रिवर्स करके दिखाएं, यानी आप यहाँ पे खुद से कुछ लॉजिक इंप्लीमेंट करें कि रिवर्स हो जाए स्ट्रिंग। तो पैलिंड्रोम और इसमें सेम चीज़ यूज़ हो रही है, लेकिन पैलिंड्रोम में कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आप अपना फंक्शन भी यूज़ कर सकते हैं, लाइब्रेरी से भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन टास्क थ्री में कहा गया है कि आप अपना फंक्शन खुद बनाएं जो कि रिवर्स कर दे स्ट्रिंग को, और बहुत सिंपल सा है, थोड़ा सा ब्रेन स्टॉर्म कीजिएगा हो जाएगा। ठीक है, इसके टास्क जो हैं लैब के आसान है, इतने मुश्किल नहीं है, लैब भी आसान है, टास्क भी आसान है। होम टास्क क्या है, write complete code to find. Complete code कहने का मकसद ये होता है कि आप इसमें मल्टीपल फंक्शन है तो आपने पूरे लिखने हैं, यानी मेन भी लिखना है और अदर फंक्शन भी। तो write complete code to find number of vowels, consonant यानी अल्फ़ाबेट जो वॉवेल के अलावा होते हैं, डिजिट्स यानी कि नंबर्स जो होते हैं जीरो से nine, and white space characters in a string. White space का मतलब क्या होता है, स्पेसेस, टैब्स और इस तरह की चीज़। तो आपने एक फंक्शन बनाना है जिसको आप स्ट्रिंग पास करेंगे, ठीक है, और बाकी सारी चीज़ें आपको एज आउटपुट पैरामीटर मिलेंगी। वॉवेल एज पॉइंटर जा रहा है, कंसोनेंट, डिजिट्स, डब्ल्यू एस। इसके लिए आप रेफरेंस ले सकते हैं उस वाले प्रोग्राम से जो हमने किया था, जिसमें हमने sign, fractional part, whole number part अलग किए थे। तो इसमें आपने जस्ट काउंट करना है, यानी उस स्ट्रिंग को एक फंक्शन को पास करना है और उस फंक्शन ने वॉवेल, कंसोनेंट, डिजिट्स और वाइट स्पेसेस को काउंट करके बताना है। और चूंकि pass by pass by reference output parameter हो रहे हैं, तो आपको पता है कि रिजल्ट ऑटोमेटिकली आपका मेन फंक्शन में अवेलेबल होगा ही होगा। तो रेफरेंस के लिए आप वो एक्सरसाइज देख सकते हैं जो सेपरेशन की थी हमने फ्रैक्शनल, होल नंबर पार्ट और साइन की। ठीक है, थोड़ी सी बस आपको इधर लॉजिक लगानी है कि आप कैसे करेंगे, बाकी आर्किटेक्चर वैसे ही है। Then task to कह रहे हैं write source code to delete characters in a string except alphabet, यानी यूजर ने एंटर किया और उसमें कुछ अल्फ़ाबेट्स आ रहे हैं, जैसे Atif Shahbaz one two three hash slash something something. तो आपका काम क्या है कि उसमें से उसको क्लीन कर देना है, क्लीन करके सिर्फ उसमें अल्फ़ाबेट छोड़ना है, यानी उसमें सिर्फ आतिफ शहबाज रह जाना चाहिए, बीच में से कहीं पे भी full stop, comma, explanation mark या नंबर कोई भी चीज़ आ रही थी उसको वहाँ से इरेज करना है, यानी फिल्टर करना है। फिल्टर करना है कि सिर्फ और सिर्फ अल्फ़ाबेट रह जाएं, बाकी सारे के सारे डिजिट छन जाएं, हट जाएं। तो आपको ये काम करना है। ये भी इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल है, सोचिएगा, लेकिन इतनी मुश्किल नहीं है, बस थोड़ा सा सोचेंगे काम हो जाएगा। लास्ट टास्क क्या है, write a write and test a function that finds and returns through an output parameter. इधर भी बता दिया आउटपुट पैरामीटर के थ्रू काम करना है। The longest common suffix of two words. Suffix समझते हैं? सफिक्स का मतलब होता है कि एंड से बात की जा रही है। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल दी हुई है कि एक अगर इस वर्ड को आप देखें, प्रोक्रेस्टिनेशन एंड डेस्टिनेशन, तो इन दोनों वर्ड्स को आप एंड से कंपेयर कराना शुरू करें। तो एंड से कंपेयर कराएंगे तो एन कॉमन है, ओ कॉमन है, आई कॉमन है, T A N I T S, तो इतना जो सेंटेंस है ये दोनों में कॉमन है। तो ये हो गया लार्जेस्ट कॉमन सफिक्स। सफिक्स कह रहा हूँ, सफिक्स का मतलब होता है एंड से अगर प्रीफिक्स कहता तो आप ये कंपैरिजन शुरू से कराते। तो आपको जो फाइंड आउट करना है वो करना है जी जो एंड में सेम हो, ठीक है। तो सफिक्स करना है और बड़ा आसान है, मैंने हिंट भी दे दी है कि एंड से कंपेयर कराना शुरू करना है। जब तक मैच होते जाएंगे आप कॉपी करते जाएं किसी और उसमें, और जब मैच होना बंद हो जाए तो आप वहाँ पे अपना क्विट कर दें और रिटर्न करने से पहले रिजल्ट को रिवर्स कर दें, ठीक है। एग्जांपल्स दी में ग्लोबली, इंटरनली में एल ई कॉमन है, ग्लव्स एंड डव में कुछ भी कॉमन नहीं, क्योंकि एंड से मैंने कंपेयर किया, ये ई था ये एस था, तो यहीं पे फेल हो गया, मुझे आगे कंपैरिजन करने की ज़रूरत नहीं है, इस केस में मेरा रिजल्ट एम्प्टी आ जाएगा। तो हिंट मैंने दे दी है, रिवर्स में स्ट्रिंग को कंपेयर कराना शुरू करें और इसको सॉल्व करें, ठीक है। तो ये थे आप लोगों के लैब और लैब टास्क। लैब और होम टास्क दोनों एक्सप्लेन कर दिए गए हैं। अगर कोई क्यूरी हो लैब से रिलेटेड तो आप लोग पूछ सकते हैं, वरना लैब आज छोटी थी हमारी, एंड हो गई है, तो मेरी तरफ से कंक्लूडेड है। अगर आप लोगों को कोई क्यूरी है तो you can ask in chat box और रेजिंग हैंड। जी क्लास, तो शैल I conclude? कोई क्यूरीज हैं क्लास या मैं कंक्लूड करूं लेक्चर को?
चलिए ठीक है, खामोशी का मतलब एक्नॉलेजमेंट ही लिया जाता है। मैं भी एक्नॉलेजमेंट लेता हूँ तो फिर आज के लिए इतना ही था। Till next time signing off अल्लाह हाफिज़।